Hello everyone, welcome to abhimanu IAS. I am Sarthak, senior faculty abhimanu IAS. So आज हम बात करेंगे कि अपने अपकमिंग एग्जाम HCS 2024, जिसका प्रीलिम्स इलेवेंथ ऑफ फरवरी को होने वाला है according to the HPSC official notification. So उसके लिए आपको कैसे टाइम मैनेज करना चाहिए, राइट? अराउंड 75 टू 80 डेज हैं अगर हम इलेवेंथ फरवरी को मान के चल रहे हैं अपना एग्जाम, because notification out है तो हो ही जाएगा उस दिन पे। So how to manage this time कि हमें डेली कितना पढ़ना है, वीकली बेसिस पे कैसे कवर करना है, मंथली बेसिस पे कैसे रिवीजन करनी है, राइट? सो ये वाला जो शेड्यूल है अपना, एक टाइम टेबल, इसको बनाने के लिए ये वीडियो मैं आपके लिए इसी के लिए लेके आया हूँ कि how to go about it, how to manage the time for the HCS 2024। Alright, so अगर मैं बात करूँ, हम अगर 24 घंटे है दिन में अपने पास, उस 24 घंटे में से अगर मैं कहूँ कि you sleep around let's say 7 hours, although 6 hours की स्लीप इनफ होती है, बट मैक्सिमम लेके चलते चलो 7 आवर्स आपका स्लीपिंग टाइम, ठीक है। 7 घंटे की नींद बहुत ज़रूरी है, नींद पूरी करनी बहुत ज़रूरी होती है, वरना तैयारी भी अच्छे से नहीं होगी, दिमाग खुल, खुल के नहीं चलता। तो ये तो डेफिनेट है, तो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको आप नेग्लेक्ट नहीं कर सकते, राइट। 7 घंटे आपकी स्लीपिंग टाइम, और अगर हम खाने पीने का टाइम मिला लें, आपका ब्रेकफास्ट, डिनर सब कुछ, लेट से 2 आवर्स उसमें भी हो गए, तो राइट 9 आवर्स हो गए आपके टोटल। तो अगर आप 24 घंटे में से 9 घंटे हटा दो तो now you have around 15 hours left. अब आपके पास है 15 घंटे। अब इस 15 घंटे के अंदर इसको मैनेज करना है आपको मेनली। आपको 15 घंटे में से मैं लेट से 2 आवर्स और कम कर देता हूँ for your leisure period. Leisure period मतलब आपका मान लो कुछ खेलना, you, you are into sports, आपको कुछ खेलना पसंद है, आप जिम जाते हो, वर्कआउट करते हो, या लेट्स से आप वेब सीरीज देखते हो, कुछ भी आप टीवी देख रहे हो, कुछ एनीथिंग you watch, आपको जो फ्री टाइम है, आपका एंटरटेनमेंट वाला पीरियड है, जहाँ पर अपने दिमाग और अपने फिजिकल पे आप उसको ठीक करते हो, मतलब रिलैक्स करते हो, तो वो वाला टाइम आपका 2 घंटे उसमें भी चला गया। तो कुल मिला के अब आपके पास कितने घंटे बचे हैं? Now you have around 13 hours, right. अब ये जो 13 घंटे हैं, अब ये है आपके पढ़ाई पे डेडिकेटेड डेली बेसिस पे, कि आपके पास इतना टाइम तो डेफिनेटली है ही है हर हाल में जो आप पढ़ाई के लिए फुली डेडिकेट कर सकते हो। अब आपका जो टास्क बनेगा ना, जब तक आपके प्रीलिम्स के लिए, क्योंकि अब आपके सामने है प्रीलिम्स, आपका टारगेट होना चाहिए prelims, HCS prelims, that is your key to success. ये आपका मोटो होना चाहिए कि भाई प्रीलिम्स पर टारगेट करना है पहले, बाकी सब बाद में देखेंगे। अब अब प्रीलिम्स निकले, बाकी देखी जाएगी, वो तो निकले एटलीस्ट, तभी तो आगे बढ़ोगे। उसके चक्कर में बाकी चीज़ें सोचते रहोगे, प्रीलिम्स ही ना निकला, फिर तो सब कुछ धरे का धरा रह जाएगा, ना इधर के ना उधर के। तो बेस्ट चीज़ आपको भी सिर्फ प्रीलिम्स के ऊपर टारगेट करके चलना है। तो उसके लिए आपकी स्ट्रेटेजी जो 13 घंटे आपके पर डे के हिसाब से, how to manage that, right. अब इन 13 घंटे के लिए अगर मैं आपको एक बहुत ही पनेशिया बता दूं, एक रामबाण बता दूं कि आपको ज़्यादा चीज़ें सोचनी ना पड़े कि भाई दिन के मेरे को चार घंटे देने चाहिए, राइट, सेल्फ स्टडी पे देने हैं। आपके एक ऑप्शन हो यहाँ पर सेल्फ स्टडी, और दूसरा आपको होगा नॉर्मली बच्चे क्या करेंगे, वो जाएंगे यूट्यूब के ऊपर रैंडम सर्च करेंगे, राइट, रैंडम सर्च किया, कोई लेक्चर कोई सीरीज ही मिल गई उनको जिस पर ना वो क्वेश्चनिंग कर सकते हैं ना नथिंग, उसको वीडियो को देखेंगे और उनको लगेगा उनकी पढ़ाई हो गई। बट क्या आपको लगता है सच में पढ़ाई हो रही है आपकी, कि आपके जो ये तेरह घंटे हैं क्या इनका ढंग से यूटिलाइजेशन हो रहा है इस तरीके से? माइंड you, आप ट्राई करके देख लेना, बहुत रिजल्ट है आपके सामने। जो होता है ना कि एक परसेंट बच्चे ही पास हो पाते हैं, only one percent success rate, वो यही रीज़न है कि नाइन्टी नाइन परसेंट बच्चे क्या करेंगे आज की डेट में, नाइन्टी नाइन परसेंट बच्चे जो ये फ्री कंटेंट है ना यूट्यूब पे, जो फ्री कंटेंट है यूट्यूब पे, although it is free I appreciate that, but the problem is कि वो कुछ भी रैंडम, बिल्कुल कोई प्रॉपर तरीके से प्रोवाइडेड नहीं है, सब कुछ रैंडमाइज है ना, आप क्वेश्चनिंग कर सकते हो, बस एक लेक्चर डाल दिए वहाँ पे, टॉपिक डाल दिए, उसको पढ़ लो, हो गया ना, वहाँ पे आपको समझ में आना है कुछ ना कुछ। और जो सबसे प्रॉब्लम है, सबसे बड़ी चीज़ है रैंडमाइज्ड है चीज़ें। रैंडम इन द सेंस कि आपको अपने डाउट्स नहीं ले सकते उसके ऊपर, प्रॉपर कोई मेंटरशिप नाम की चीज़ नहीं है उसके अंदर। तो ये तेरह घंटे है ना आपके, आई कैन टेल यू वहाँ पर यूटिलाइजेशन बिल्कुल भी नहीं होने वाला उसका। आप ये तेरह घंटे को मैनेज कर ही नहीं पाओगे उनकी वजह से। डेफिनेटली जहाँ को जो काम आप दो घंटे में कर रहे होगे ना, उनकी वजह से आपका काम चार से पाँच घंटे कम से कम लेगा वो, और उसके बाद भी उतनी इफेक्टिव में प्रिपरेशन नहीं हो पाएगी। सो that that's why आपके इस तेरह घंटे को मैनेज करने के लिए I have a wonderful option for you, right. Let me show you, see this fast track course HCS prelims के लिए abhimanu IAS आपके लिए स्पेशली एक फास्ट ट्रैक कोर्स डिज़ाइन किया हमने, राइट, जिसके अंदर आपके जो ये तेरह घंटे की जब से बात करे जा रहा हूँ उसको मैनेज करवाएंगे आपसे। हाउ कि लेट से आपके पास around how much time you have around, just a sec, okay, दो सौ दस घंटे का टारगेट लेके चल रहे हैं हम, around two twenty hours to like around three hundred hours, दो सौ दस से लेके तीन सौ घंटे के बीच, राइट, दो सौ दस मिनिमम, इससे ऊपर तेरह तीन सौ घंटे हम इसको मैनेज करवा रहे हैं आपके लिए। How here in this batch हम जो 75 डेज का टारगेट लेके चल रहे हैं, हम आपका यही वाली प्रॉब्लम का आपका सोल्यूशन लेके आया हूँ मैं कि 75 डेज के अंदर कैसे टाइम को मैनेज करना है। ये वाला जो बैच हमने लॉन्च किया इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए प्रॉपर उसी टाइम को मैनेज करते हुए बनाया है, जिसके अंदर आपकी डेली चार घंटे की क्लास होएंगी, daily four hours per day.
सो that आप क्लास अटेंड करने के बाद भी आपके पास इनफ टाइम होता है अपनी सेल्फ स्टडी तक के लिए भी, कि जो क्लास में पढ़ा है उसको रिवाइज करना है, राइट। वही आपकी सेल्फ स्टडी का पार्ट है। क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करनी है, एमसीक्यू प्रैक्टिस करनी है, डेली टेस्ट करने हैं, वीकली टेस्ट भी करने हैं, रिवीजन भी करनी है, तो वो सारा कुछ इंक्लूड होगा। आपके लिए चार घंटे क्लास डेली कर दी, राइट, जिसके अंदर दो दो घंटे की आपकी जीएससी क्लास होंगी, सीसेट क्लासेस भी चलेंगी आपकी, करंट अफेयर्स की क्लासेस भी चलेंगी आपकी, right. So you will be एक प्रॉपर एक प्रॉपर शेड्यूल से चलेंगी चीज़ें, सो that आपके पास इनफ टाइम हो कि आपकी सेल्फ स्टडी भी हो रही है, आपका कोर्स भी कवर हो रहा है, आप टेस्ट भी दे रहे हो, आप चीज़ों को रिवाइज भी कर रहे हो, डेली टेस्ट भी दे रहे हो आप, right. You are giving daily test as well, practice M Q M C Q daily चल रहे हैं आपकी, वीकली टेस्ट चल रहे हैं आपके इसी शेड्यूल के अंदर, वीकली टेस्ट, राइट। और आपकी प्रॉपर टेस्ट सीरीज भी इसके अंदर इंक्लूडेड है, इसके अंदर आपके फुल लेंथ टेस्ट चलेंगे सब कुछ। तो ये होता है एक तरीका, इसको बोलते हैं Time Management. वो रैंडमनेस कुछ नहीं कि यूट्यूब पे गए सर्च मारा करने बैठ गए, वो Time Management नहीं है। करके देख लो आप, you can your try it yourself, आप अपने आप करके देख लो, दस दिन के लिए ट्राई करके देख लो। अगर आपको लगता है कि हाँ मेरा टाइम वहाँ पे ज़्यादा अच्छे से यूटिलाइजेशन हो रहा है तो okay, you can carry on, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपको ये चीज़ रियलाइज हो गई कि यार दस दिन मैंने अपने टाइम का बहुत ज़्यादा बर्बादी करी है वहाँ पर, अगर इसकी बजाय मेरे को एक प्रॉपर शेड्यूल मिलता जहाँ पर प्रॉपर क्लासेस चल रही होती, मैं लाइव अटेंड कर सकता, ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों मोड के अंदर मैं क्वेश्चंस कर सकता हूँ, एक प्रॉपर गाइडेंस के अंदर चलेगा, एक प्रॉपर अपना पूरा पूरा कोर्स का शेड्यूल डिफाइंड है ऑलरेडी कि हाँ इतने दिन में डेफिनेटली हो जाएगा, जहाँ पर मेरे को टेस्ट भी लिए जा रहे हैं, मेरे को रिवीजन का टाइम भी मिल रहा है, I am getting everything, G S, C SAT and सब तो बेस्ट चीज़, सबसे बढ़िया चीज़ कि सारा कुछ एक ही जगह पे कंपाइल्ड, एक ही जगह पे वन स्टॉप सोल्यूशन, ज़्यादा इधर उधर हाथ पैर मारने की कोई ज़रूरत है ही नहीं, राइट। वो सबसे अच्छा तरीका होता है कि आपका कंसाइज होना चाहिए सब कुछ, ज़्यादा इधर उधर नहीं भागना होता, एक ही सोर्स रखना होता है। अगर आप मल्टीपल सोर्सेज से फॉलो करोगे ना तो डेफिनेटली पढ़ाई उतनी अच्छी कभी भी नहीं होती, लेकिन अगर आपका एक ही रिलायबल सोर्स हो तो डेफिनेटली पढ़ाई बहुत अच्छे से हो सकती है, right. So this is your schedule. इधर भी अगर मैं आपको टाइमिंग की बात भी करूं तो three to five and five to seven P M, शाम को दो तीन से लेकर सात बजे तक आपकी डेली क्लासेस चलेंगी। सो that working भी अगर आप हो, यू आर वर्किंग ऑल्सो, तो आप अटेंड कर सको। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड के अंदर है, whichever suits you. Live classes है, रिकॉर्डेड भी मिलेंगी आपको, everything, right. So let me show you the details now. See, ये हमने लाइव कोर्स स्टार्ट करा, मैं अगेन रिपीट कर देता हूँ। HCS prelims fast track batch है, एकदम फास्ट ट्रैक बेसिस चलेगा। It is focus solely on prelims. ये प्रीलिम्स फोकस बैच है प्रॉपर, बिकॉज ऑफ प्रीलिम्स का ही टाइम है, अब मेंस का टाइम नहीं है, आपको प्रीलिम्स के ऊपर टारगेट करके चलना है, राइट। अब इस कोर्स के अंदर आपको क्या क्या प्रोवाइडेड है, You will provide everything, right, regarding to prelims. Live classes होंगी सबसे पहली बात आपके लिए, रिकॉर्डेड क्लासेस भी मिलेंगी आपको, right, live classes, recorded classes, C SAT classes, revision classes, test series, mentorship. The most important thing, mentorship मिलेगी आपको, एक प्रॉपर गाइडेंस के अंदर काम करोगे। अगर आप अपने पाथ से भटक रहे हो तो डेफिनेटली आपको कोई पाथ पे वापस लाने की पूरी ट्राई की जाएगी कि सो that आपका टाइम वेस्ट ना हो, आप ट्रैक पे रहो, ऑन ट्रैक रहो और आपका जो HCS बनने का ड्रीम है उसको आप सक्सेसफुल कर सको, आपकी मेहनत वेस्ट ना जाए, वो टारगेट रहता है हमारा, right. So so all these things will be provided to you. और ये 75 डेज का कोर्स है एंड द मो इसकी जो फीस है अपनी नॉर्मली वो 45,000 रहती है, बट आपके लिए हमने 35,000 कर रखी है, अभी ये ऑफर में चल रही है, 35,000 इसकी फ़ीस है। इससे रिलेटेड जो भी आपकी क्वेरीज है नीचे सपोर्ट नंबर पे आप कॉल कर सकते हो, रजिस्ट्रेशन लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है, वहां पर क्लिक करके you can register for this course. And the this batch will be starting from twenty first November, 21 नवंबर से ये बैच स्टार्ट होने वाला है। जितना जल्दी हो सके ज्वाइन कर लीजिए, एक दो दिन ही पड़े हैं आपके पास। You can enroll it as soon as possible because यहाँ पर सीट्स भी हमने लिमिटेड ही रखी हुई हैं, क्योंकि ये स्पेशल प्रीलिम्स फोकस बैच है, हमें ऐसे इकट्ठे नहीं करने बंदे, लिमिटेड सीट्स है, ज़्यादा अच्छे से तैयारी होगी आपकी, आप भीड़ में नहीं पढ़ना चाहोगे आई गेस, राइट। कम बच्चे होते हैं, फोकस भी अच्छे से होता है। So all these things will provide in this batch and if you have any query call on to the support number, right. So this was all for today's video. Please do like, comment and share our videos. And if you have any issue, call on to support number and आप comment section में भी नीचे लिख सकते हैं। So till our next video, I wish you all the best. Take care and bye bye. Thank you.